हेलो फ्रेंड्स, Mathematics यानी कि गणित में हम लोग कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे और ये सब सारी चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग प्लेलिस्ट में जा कर के सारी चीज़ों को देख सकते हैं। मैथ्स वाले प्लेलिस्ट में जितने भी चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई वहीं से ये सब क्वेश्चंस आपको आसानी से बन जाएगा। तो देखते हैं, ये पहला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति अपनी यात्रा का आधा भाग तीस किलोमीटर प्रति एच आर से तथा शेष बीस किलोमीटर प्रति एच आर से तय करता है, उसकी पूरी यात्रा के दौरान औसत चाल क्या है? यह क्वेश्चन। तो यहाँ पे जो है व्यक्ति अपनी यात्रा है, मान लेते हैं उसको यात्रा करना है यहाँ से यहाँ तक, ए से बी है और इसका जो है आधा भाग कहता है, यानी कि मान लेते हैं यहाँ इस पॉइंट पे जो है सी पॉइंट वो आधा भाग है, यानी कि ये बराबर ये हो जाएगा, यानी कि ए सी बराबर सी बी, ये है उसका आधा भाग। तो यहाँ से आप यहाँ कह लीजिए या तो फिर यहाँ से यहाँ कह लीजिए, ये तो दोनों बराबर है। और आप यहाँ से यहाँ ए से सी तक कह लीजिए या तो फिर सी से ए कह लीजिए, ये दोनों बराबर ही हैं। तो जब भी कोई ऐसे होती है कि दो दूरी जो है, दो दूरी जो है वो बराबर होती है, तो उस समय जो औसत चाल का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, तो वो होता है टू एक्स वाई बट्टा एक्स प्लस वाई, यह होता है औसत चाल बराबर, क्योंकि यहाँ पे दोनों दूरी जो है बराबर है, ये ए से सी बरा, ए से सी और सी और बी ये दोनों बराबर है, या तो फिर ए से सी और सी से ए, यानी कि जाने के बाद फिर वापस भी यहीं से आ रहा है तो भी उसका डिस्टेंस सेम ही कवर हो रहा है। तो इसके लिए जो औसत चाल का फॉर्मूला होता है वो होता है टू एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई। अब यहाँ पे हम लोग फॉर्मूला में इसको पुट कर लेंगे, एक्स में आप लोग यहाँ पे तीस को मान लीजिए या फिर बीस को मान लीजिए, या एक्स वाई में दोनों को किसी को भी मान सकते हैं। तो two into thirty into twenty divided by thirty और ट्वेंटी को दोनों को जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा हम लोगों का पचास यानी फिफ्टी। तो ये एक जीरो से एक जीरो काट लेंगे, फिर इसको हम लोग चार से काट लेंगे तो ये कितना हो जाएगा आपका, तो ये हो जाएगा चौबीस किलोमीटर प्रति एच आर। तो यही इसका सही उत्तर है। तो इसको आप लोग इस प्रकार से बना सकते हैं। तो इसका जो है ये फॉर्मूला उसी को आप लोगों को आसानी से याद कर लेना है, तो फिर आपको आसानी से ये क्वेश्चंस बन जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ट्रेन सात घंटे में 450 किलोमीटर चलती है तथा अन्य 740 किलोमीटर 10 घंटे में चलती है, उसकी औसत चाल ज्ञात कीजिए। यह है और आपका ऑप्शन भी दिया हुआ है साठ किलोमीटर प्रति घंटा, सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा और पचास किलोमीटर प्रति घंटा। ये है। तो मान लेते हैं कोई एक ट्रेन है और वो जो है 450 किलोमीटर, ये मान लेते हैं यहाँ पे ए से बी है, ये 450 किलोमीटर है और इसको तय करती है ये जो ट्रेन वो सात घंटे का टाइम लेती है। उसी प्रकार से यहाँ पर यही ट्रेन का बात कर रहा है और ये जो है अन्य 740 किलोमीटर है। तो मान लेते हैं यह जो है आपका सी और डी है और ये डिस्टेंस जो दिया हुआ 740 किलोमीटर है और इसको वो कितना घंटे पार करती है, वो 10 घंटे में पार करती है। ये है और यही ट्रेन है। तो यहाँ पे जो औसत चाल क्या होता है, तो औसत चाल का जो फॉर्मूला हो जाएगा यहाँ पर, औसत चाल का जो फॉर्मूला होगा वो क्या हो जाएगा, तो कुल दूरी कुल दूरी बटा कुल समय, तो ये हो जाएगा। तो अब देखिए यहाँ पे कुल दूरी यानी कि टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये 450 और 740, ये अगर हम लोग ऐड कर लेंगे तो ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हम लोगों का 1190 किलोमीटर, ये हो जाएगा। अब इन्हीं दोनों दूरी को तय करने के लिए इसको जो टाइम लग रहा है वो कितना लग रहा है, सात घंटे और दस घंटे, तो टोटल कितना घंटे, तो सत्रह घंटे, तो ये सत्रह घंटे हो गया। अब इसको हम लोग सोल्यूशन कर लेंगे तो ये कितना हो जाएगा, सत्रह से सात बार में ये कटेगा, फिर एक जीरो है तो ये एक जीरो हम लोग लिख लेंगे, तो ये कितना हो जाएगा, सत्तर किलोमीटर प्रति एच आर, तो ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। आप ऑप्शन देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो बी है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को जो दो अलग अलग डिस्टेंस दिया हुआ है, ये डिफरेंस डिस्टेंस है, और अगर यही समान डिस्टेंस रहता तो फिर जो औसत चाल का फॉर्मूला है वो मैंने पिछली वीडियोज जो है, पिछली जो क्वेश्चन था उसमें मैंने बताया हुआ था। तो यहाँ पे अलग अलग डिस्टेंस है, इसी कारण से इसको कुल दूरी बटा कुल समय लेकर के आसानी से बना लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लड़का घर से स्कूल तक तीन किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाता है तथा वापस दो किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से लौटता है। यदि उसे आने और जाने में कुल पाँच घंटे का समय लगे तो उसके घर तथा स्कूल के बीच दूरी क्या है। यह है आपका क्वेश्चन। ऑप्शन दिया हुआ है पाँच किलोमीटर, पाँच पॉइंट पाँच किलोमीटर, छः किलोमीटर और छः पॉइंट पाँच किलोमीटर। तो यह है, तो मान लेते हैं ये है इस लड़के का घर और ये है स्कूल। तो ये जो लड़का है वो जब जाता है स्कूल तब वो तीन किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाता है, और फिर जब वापस आता है, मतलब जब इधर से इधर आता है स्कूल से वापस, तो यह आता है दो किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से। तो मैंने आप लोगों को बताया कि जब भी डिस्टेंस समान होता है, यानी कि जाने का और फिर वापस आने का, तब यहाँ पे जो है औसत चाल क्या हो जाता है, तो ये जो औसत चाल है इस लड़के का वो हो जाएगा टू एक्स वाई बट्टा एक्स प्लस वाई, ये हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोगों को दोनों में से कोई भी वैल्यू को एक्स वाई में हम लोग रख लेंगे, तो three into two divided by कितना हो जाएगा, एक्स प्लस वाई यानी कि फाइव हो जाएगा। ये अब हो जाएगा आपका औसत चाल यानी कि किलोमीटर प्रति घंटा, ये हो गया। अब यहाँ पे आप देख रहे थे कि उससे आने और जाने में कुल पाँच घंटे का समय लगता है, यानी कि यहाँ पे हम लोगों का जो समय दिया हुआ है, यानी कि जो टाइम दिया है वो भी हम लोगों का दिया है पाँच घंटे। अब ये हम लोगों का चाल है यानी कि स्पीड है और ये हम लोगों का टाइम है। तो हम लोग ये भी जानते हैं कि जो दूरी होता है यानी कि जो डिस्टेंस होता है वो क्या होता है, चाल गुना समय होता है। तो स्पीड इंटू टाइम, तो अब स्पीड जो है वो two into three into two divide by five कर लेंगे और टाइम जो है वो फाइव है, तो ये फाइव को हम लोग लिख लेंगे ऐसे ही। तो अब इसको हम लोग साफ साफ मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो कितना हो जाता है काटने के बाद में, तो ये हो जाता है हम लोगों का बारह किलोमीटर। ये हो गया हम लोगों का टोटल डिस्टेंस हो गया, ये टोटल डिस्टेंस हो गया।
यानी कि यहाँ से यहाँ गए, फिर वापस से यहाँ से यहाँ आए, यानी कि घर से स्कूल एक बार जाने का, उसके बाद फिर इधर से वापस आने का, यानी कि दोनों ऐड होने के बाद ये बताया है बारह किलोमीटर, क्योंकि हम लोग जो टोटल टाइम जो दिया था वो जाने का और आने का दोनों था, तो इसी कारण से ये टोटल डिस्टेंस हो गया बारह किलोमीटर। लेकिन हमें सिर्फ और सिर्फ घर से लेकर के स्कूल या तो फिर घर, स्कूल से घर तक का, यानी कि हम लोग सिर्फ और सिर्फ एक ही तरफ का बात करना है, यानी कि ये जो है अगर हम लोग जाते हैं दो बार तो हम लोग अगर एक तरफ का बात करते हैं तो वो क्या हो जाएगा, वो आधा हो जाएगा, जो डिस्टेंस का जो रहेगा वो आधा हो जाएगा। तो डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस बाई टू, तो इसको हम लोग क्या कर लेंगे बारह किलोमीटर, क्योंकि ये भी बारह किलोमीटर है, उसको हम लोग आधा कर लेंगे तो कितना हो जाएगा छः किलोमीटर। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। और आप यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन नंबर सी जो है उसका राइट आंसर है। तो ये आप लोग इस प्रकार से बनाएंगे। इसमें जो है औसत चाल को आप लोगों को जानना है और साथ ही साथ में कितना डिस्टेंस का बात कर रहा है उस हिसाब से आपको आधा भी करना पड़ सकता है। तो इस प्रकार के जो क्वेश्चन है उसको ऐसे ही बनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस प्रकार के क्वेश्चन लगातार पूछे ही जाते हैं। तो देखते हैं, एक ट्रेन एक सौ बासठ मीटर लंबे स्टेशन को पार करने में अठारह सेकंड का समय लेती है तथा एक अन्य एक सौ बीस मीटर लंबे स्टेशन को पार करने में पंद्रह सेकंड लेती है। ट्रेन की लंबाई क्या है? ऑप्शन आपका दिया हुआ नब्बे मीटर, सौ मीटर, एक सौ दस मीटर और एक सौ बीस मीटर। इस प्रकार क्वेश्चन लगातार क्वेश्चन पूछा हुआ है एग्जामों में, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के सारी चीज़ों को तो देख ही सकते हैं। ये जो है आपका जो ट्रेन है वो लंबे स्टेशन को एक सौ बासठ मीटर जो है उसको पार करती है अठारह सेकंड में, और दूसरा जो एक सौ बीस मीटर उसको पंद्रह सेकंड में। तो ट्रेन का जो कोई भी स्पीड है, यानी कि ट्रेन की जो चाल है वो हम लोग मान लेते हैं टी एस, ये है ट्रेन का स्पीड। और ये जो है डिस्टेंस है वो एक पहला स्टेशन का और ये है दूसरा स्टेशन का, ठीक है। तो ट्रेन का जो है लंबाई है, वो ट्रेन की जो लंबाई है वो हम लोग मान लेते हैं एक्स मीटर है, ये हम लोगों को ध्यान रखना है। एक्स मीटर जो है वो ट्रेन की लंबाई है। तो हम लोग जानते हैं कि जब भी कुछ लंबा इस प्रकार का चीज़ रहता है, जैसे कि यहाँ पे स्टेशन हो गया, प्लेटफॉर्म हो गया, या तो फिर आपका जो है सुरंग हो गया, टनल हो गया, इस प्रकार के जब भी होती है तो ट्रेन का लंबाई और इस सब का जो लंबाई होता है, जो लेंथ होता है, उसको क्या होता है वो हम लोगों का ऐड हो जाता है, ये होता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि एक सौ बासठ मीटर है और ये एक्स मीटर है, तो ये हम लोगों को कर लेना है x plus one sixty two. और हम लोगों को मालूम है कि ये जो स्पीड है वो हम लोगों का चेंज नहीं होगा, क्योंकि यही ट्रेन हम लोगों को एक बार यहाँ से गुजर रही है, यानी कि पहला वाला जो एक सौ बासठ मीटर है और यही वाला जो ट्रेन है, यानी ट्रेन दूसरा वाला जो है 120 मीटर, उसको भी यही ट्रेन पार करती है और उसका जो स्पीड है वो दोनों जगह पर कांस्टेंट है, यानी कि वो समान है, बराबर है। तो ट्रेन का स्पीड में कोई चेंजेस नहीं है, ट्रेन भी सेम वही है, लेकिन लेंथ जो है वो चेंजेस हो जा रहा है किस लिए, तो वो चेंजेस हो जा रहा है ये जो स्टेशन है उसकी वजह से। तो अब आप देख सकते हैं ये जो है लंबाई है और ये हमारा अठारह सेकेंड है। तो अगर दूरी, ये तो हम लोग का दूरी हो गया और ये हमारा समय हो गया, समय कितना है तो ये अठारह है।
तो ये क्या हो गया हम लोगों का कि ये दूरी और ये समय हो गया, तो हम लोगों का जो चाल निकल रहा है, इससे हम लोगों का चाल है, तो ये भी चाल और जो दूसरी जगह पार करते हैं उसका भी चाल, तो दोनों बराबर होगा। तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे, दोनों को बराबर कर लेंगे। तो यहाँ पर एक्स प्लस वन ट्वेंटी इधर भी हो जाएगा और इसको पार करने में कितना सेकंड लेती है, पंद्रह सेकंड लेती है, ये हो गया। तो अब हम लोगों को इसको सॉल्व कर लेना है आराम से। तो ये सॉल्व करते हैं, देखते हैं इसको किस प्रकार से। तो ये पंद्रह एक्स प्लस इसको जैसे हम लोग सॉल्व करते हैं तो ये हो जाता है अपना टू फोर थ्री जीरो, ये हो जाएगा। फिर इसको जब अट्ठारह से इसको मल्टीप्लाई करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो अट्ठारह एक्स प्लस ये हो जाएगा टू वन सिक्स जीरो, ये हम लोगों का इस प्रकार से हो जाएगा। अब जैसे ही इसको सॉल्व करते हैं तो ये कितना हो जाएगा अठारह और इधर ये पंद्रह, तो इसको मैं इसी पार कर देता हूँ तो थ्री एक्स हो जाएगा। और ये थ्री एक्स होने के बाद में ये हम लोगों को घटाने के बाद कितना हो जाएगा, तो ये टू सेवेंटी हो जाएगा। इसको आप लोग घटा लेंगे तो टू सेवेंटी हो जाएगा, ये इस पार आ जाएगा तो हम लोग को टू सेवेंटी है। अब एक्स बराबर यहाँ पे देख सकते हैं कि नाइन्टी जो है वो क्या है, तो वो मीटर में निकले, क्योंकि हम लोग ट्रेन की जो लंबाई वो एक्स मीटर मानते हैं, ये एक्स मीटर और एक्स मीटर जो है वो ट्रेन की लंबाई हो गई। आप लोग यहाँ पे इसको आंसर देख लेंगे और ऑप्शन जो है वो ऑप्शन ए है इसका सही उत्तर। तो आप इस प्रकार क्वेश्चंस को सीधे इसी जगह पर बना लेंगे। यहाँ पर हम लोगों को ट्रेन का जो स्पीड है उसको एक्स्ट्रा से निकालने की ज़रूरत नहीं है, बस आप जानेंगे कि ये जो है पहले वाले कंडीशन में और ये जो है दूसरे वाले कंडीशन में दोनों को बराबर करना है, क्योंकि ट्रेन का स्पीड हम लोगों का कोई चेंजेस नहीं हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दो रेलगाड़ियां विपरीत दिशा में एक समान चाल से चलती हैं, प्रत्येक की लंबाई 120 मीटर है और वे एक दूसरे को 12 सेकंड में पार करती है, तो प्रत्येक रेलगाड़ी की चाल किलोमीटर प्रति घंटा में ज्ञात कीजिए। ऑप्शन आपका दिया है बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, दस किलोमीटर प्रति घंटा, छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा और अठारह किलोमीटर प्रति घंटा, ये आपका ऑप्शन दिए हुए हैं। तो ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे जो है दो रेलगाड़ियाँ हैं, मान लेते हैं यह है एक ट्रेन वन है और एक दूसरा ट्रेन है वो ट्रेन टू है, और ये एक समान चाल चल रही है, यानी कि इसका जो स्पीड है, यानी कि स्पीड वन जो है वो और स्पीड टू ये क्या है, ये दोनों बराबर है, यानी कि एस वन बराबर एस टू है, ये स्पीड है। और प्रत्येक की लंबाई कितना है, 120 मीटर, तो ये भी 120 मीटर है, तो ये भी 120 मीटर ही है दोनों, ठीक है। और वो एक दूसरे को कितना बारह सेकंड में पार करती है। तो देखते हैं यहाँ किस प्रकार से होता है। तो जब भी कोई ट्रेन है वो दूसरी ट्रेन को पार करती है तो जो डिस्टेंस होता है वो दोनों का ऐड हो जाता है, यानी कि यहाँ पे हम लोग साफ कर सकते हैं कि कुल दूरी जो होगा वो कितना हो जाएगा, one twenty plus one twenty, तो टोटल हो जाएगा टू फोर्टी मीटर। ये टोटल डिस्टेंस या कि कुल दूरी हो गया। और ये विपरीत दिशा में, यानी कि एक ट्रेन अगर इधर से आ रही है तो दूसरी ट्रेन इधर से आ रही है, तो ये हम लोग जानते हैं कि इसका जो रिलेटिव स्पीड होगा वो भी क्या हो जाएगा, वो भी हम लोगों का ऐड हो जाएगा।
ऐड हो जाएगा। और अगर समान डायरेक्शन में रहता है तो वो हम लोगों का घट जाता है, यानी कि सब्ट्रैक्ट हो जाता है। ये भी मैंने आप लोगों को बताया हुआ है। तो ये दोनों जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में, तो इसलिए इसका रिलेटिव स्पीड जो होगा वो ऐड होगा। तो यहाँ पे क्या है, तो ये समान चाल से चलती है, तो समान चाल कह रहा है तो समान चाल है, तो मान लेते हैं क्या कि एक्स किलोमीटर प्रति घंटा इन ट्रेन का चाल है, ये एक्स किलोमीटर है, ये प्रति घंटा में। अगर एक ट्रेन का है इतना तो अगला वाला जो ट्रेन है उसका भी एक्स किलोमीटर प्रति घंटा ही होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये दोनों एक समान चाल से चल रही है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। अब यहाँ पे देखिए कि वो एक दूसरे को कितना सेकंड पार करती है, बारह सेकंड में पार करती है। तो देखिए ये टोटल डिस्टेंस हो गया और ये जो टाइम हो गया वो हम लोग क्या हो जाएगा, टाइम भी हम लोगों का दिया हुआ है। तो स्पीड हम लोग को सबसे पहले देखना है, तो रिलेटिव स्पीड जो है हम लोग को ऐड हो जाएगा, यानी कि औसत चाल जो होगा वो क्या होगा, वो भी हम लोग का ऐड हो जाएगा, यानी कि एक्स प्लस एक्स, यानी ये किलोमीटर प्रति घंटा में है, तो हम लोग इसको कहते हैं टू एक्स किलोमीटर प्रति घंटा में है, ये आपको ध्यान रखना है। अब कुल दूरी और चाल दोनों को अगर हम लोग डिवाइड करते हैं तो क्या निकलता है, हम लोगों का जो समय निकलता है। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि जो समय होता है वो होता है कुल दूरी यानी कि two forty divided by two x और ये किलोमीटर प्रति घंटा में, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। तो अब ये जो है समय कितना दिया, बारह सेकेंड में, बारह सेकेंड में दिया हुआ है, ये टू फोर्टी, ये तो मीटर और ये सेकेंड है, ये एकदम मस्त है, ठीक है। इसका जो लेकिन टू एक्स जो है उसको हम लोग चेंज कर लेते हैं किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में। तो इसको जैसे हम लोग मीटर पर सेकंड में चेंज करते हैं तो ये हो जाता है हम लोग को पाँच बटा अठारह। तो ये जो पाँच बटा अठारह है, अब हम लोग इसको स्टैंडर्ड टाइप से लिख लेते हैं, यानी कि बारह सेकेंड ये हो गया, ये टू फोर्टी डिवाइड बाई ये कितना हो जाएगा, टेन एक्स हो जाएगा, और ये अट्ठारह जो है वो ऊपर में आ जाएगा। अब इसको हम लोग कर सकते हैं आराम से, देखिए तो बारह दूना चौबीस हो जाएगा और ये अठारह दूना छत्तीस, तो ये हम लोग एक्स बराबर कितना हो जाएगा, अठारह दूना छत्तीस, ये किलोमीटर प्रति घंटा में होगा। क्यों होगा? क्योंकि मैंने यहाँ पे जो है माना था कि जो है स्पीड जो है वो हम लोगों का था किलोमीटर प्रति घंटा में, तो एक्स बराबर कितना निकलेगा, एक्स बराबर छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा। और ये आप लोग ऑप्शन नंबर सी में देख सकते हैं, तो ये इसका राइट आंसर है। तो ये अगर पहला वाला ट्रेन का है छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा, तो दूसरा वाला जो ट्रेन होगा उसका भी छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा ही इसका आंसर होगा। तो ये इस प्रकार से आप लोगों को ये बना लेना है, जो कि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इस प्रकार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप लोगों को ध्यान रखना कि रिलेटिव स्पीड किस प्रकार से होता है और जो टाइम है वो किस प्रकार से निकलता है, तो ये आसानी से बना लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि 250 मीटर लंबी रेलगाड़ी 15 सेकंड में खंभे को पार करती है तो रेलगाड़ी की चाल किलोमीटर प्रति आवर में ज्ञात कीजिए। ये ऑप्शन दिया है पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा, पचास किलोमीटर प्रति घंटा, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा और साठ किलोमीटर प्रति घंटा। ये है क्वेश्चन। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को किसे सोल्व करते हैं? तो ये खंभा है, ये मान लीजिए कोई खंभा है, और ट्रेन है एक जो इस प्रकार से जा रही है और इसका जो लंबाई दिया हुआ 250 मीटर दिया हुआ है। तो ये जो ट्रेन है जब इस खंभे के पास से होकर के गुजरती है तो इसका जो इंजन सबसे पहले इस खंभे को धीरे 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 करके पार करके फिर बाद में पूरी ट्रेन की लंबाई इस खंभे को पार कर जाएगी। तो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि जो ट्रेन की जो लंबाई है वही लंबाई को यहाँ से पार करने में कितना सेकंड का टाइम टाइम ले रहा है, तो पंद्रह सेकंड का टाइम ले रहा है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो डिस्टेंस है वो हम लोगों का 250 मीटर ही है और टाइम जो दिया हुआ वो 15 सेकेंड दिया हुआ है। तो यहाँ पे डिस्टेंस और टाइम तो हम लोगों को क्या निकालना है, स्पीड निकालना है। तो स्पीड निकालना है तो क्या होता है, दूरी बट्टा समय, ये हो गया हम लोगों का। तो अब दूरी कितना है, 250 डिवाइड बाई 15, ये कितना में आएगा, तो ये हमारा मीटर में है और ये सेकंड में है, तो ये मीटर पर सेकंड वाला हो गया स्पीड। लेकिन इसको हम लोग किसमें निकालना है, तो इसको किलोमीटर प्रति एच आर में निकालना है। तो मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर एच आर में जाने के लिए क्या करते हैं, तो इसमें हम लोगों को एट्टीन बाई फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं, जो कि मैंने आप लोगों को बताया हुआ है। अब यहाँ पे इसको हम लोग सोल्व कर लेते हैं, तो इसको काटते हैं, देखिए ये पचास हो जाएगा, फिर इसको हम लोग को पाँच से काटते हैं तो तीन और ये दस हो जाएगा, और तीन से इसको छः बार में हो जाएगा तो दस और सिक्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना हो जाएगा, सिक्सटी किलोमीटर प्रति एच आर। ये हमारा ऑप्शन है सही। देखिए अब कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो हम लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो ट्रेन का जो खुद की लंबाई होती है उसी को इस पॉइंट पे हो या खंभा पे हो या एक आदमी पे हो, उसको पार करने में खुद की लंबाई को ही पार करनी होती है। तो खुद की लंबाई को पार करने में यहाँ पे कितना सेकंड लग रहा है, पंद्रह सेकंड लग रहा है। तो इस प्रकार के जो क्वेश्चन है, खंभा हो गया या फिर पॉइंट हो गया या तो फिर मैन हो गया, इन सबको पार करने में ट्रेन को खुद की लंबाई को ही पार करनी होती है। तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आयताकार मैदान का क्षेत्रफल उसकी लंबाई तथा चौड़ाई के योग का पंद्रह गुना है। यदि मैदान की लंबाई चालीस मीटर है तो चौड़ाई ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन है। तो ये है आयताकार मैदान की बात करें तो हम लोग मान लेते हैं ये एक आयताकार मैदान है, ए बी सी ओ डी हम लोग मान लिए। उसका जो क्षेत्रफल होगा वो क्या होगा, उसका लंबाई और चौड़ाई के योग का पंद्रह गुना होगा ये। और मैदान की लंबाई दिया हुआ चालीस मीटर, तो ये हम लोग चालीस मीटर, तो ये भी हम लोगों का चालीस मीटर हो गया। और चौड़ाई निकालना है तो हम लोग चौड़ाई को क्या मान लेते हैं, चौड़ाई को हम लोग एक्स मान लेते हैं। तो ये हम लोग चौड़ाई को माना चौड़ाई बराबर एक्स मीटर ये है। अब यहाँ पे जो है आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, तो आयत का जो क्षेत्रफल होता है यानी कि आयताकार मैदान का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई होता है। और ये हम लोगों का लंबाई कितना है, तो लंबाई चालीस है और चौड़ाई कितना है तो एक्स है। ये हम लोगों को ध्यान रखना है। और यहाँ पे साथ साथ कहना क्या है इनका कि आयताकार मैदान का जो क्षेत्रफल होगा वो क्या होगा, उसके लंबाई और चौड़ाई के योग का पंद्रह गुना होगा। तो ये पंद्रह गुना होगा लंबाई का प्लस चौड़ाई का।
ये जो योग हो गया उसी का पंद्रह गुना करना होगा, तब हम लोगों का ये क्वेश्चन जिस प्रकार कहा है उस प्रकार से बन जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि लंबाई कितना है, तो लंबाई हम लोगों का है चालीस प्लस चौड़ाई को तो हम लोग चौड़ाई ही रख लेते हैं इंटू फिफ्टीन बराबर ये कितना हो जाएगा, फोर्टी एक्स हो जाएगा। यानी कि एक्स तो है, ये चौड़ाई है, तो हम लोग चौड़ाई को भी अब यहाँ पे एक्स ही मान लेते हैं। चलिए यहाँ से चालीस प्लस एक्स इंटू फिफ्टीन बराबर हम लोग हो गया फोर्टी एक्स हो गया। अब इसको मैं इधर सॉल्व करता हूँ तो पंद्रह चौके साठ छः सौ प्लस फिफ्टीन एक्स बराबर हो जाएगा ये फोर्टी एक्स, ये हो गया। अब ये सिक्स सिक्स हंड्रेड बराबर हो जाएगा हम लोगों का ये ट्वेंटी फाइव एक्स हो जाएगा। अब जैसे ही इसको हम लोग इस पार से उस पार करते हैं, ये six hundred divided by twenty five बराबर ये एक्स हो जाएगा। अब जैसे इसको हम लोग सोल्व करते हैं तो ये हम लोगों का हो जाएगा ट्वेंटी फोर मीटर, ये हम लोगों का निकल जाएगा जो कि आंसर है। अब आप ऑप्शन में देख सकते हैं ये कहाँ है, तो ऑप्शन नंबर वन में है चौबीस मीटर, तो यही इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो आप लोगों को इस प्रकार से जैसे कहा जाएगा उसी प्रकार से बना लेना है। तो यहाँ पे जो है लंबाई प्लस चौड़ाई का है पंद्रह गुना, इस प्रकार लिख लेंगे, और लंबाई गुना चौड़ाई होता है ये आयताकार मैदान का क्षेत्रफल, ये भी आप लोगों को ध्यान रख लेना है, तो फिर आसानी से सोल्व हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक 220 सेंटीमीटर की परिधि वाले वृत्त के अंदर बने हुए वर्ग की भुजा ज्ञात कीजिए। ऑप्शन है चौंतीस सेंटीमीटर, चौंतीस रूट टू सेंटीमीटर, पैंतीस सेंटीमीटर और पैंतीस रूट टू सेंटीमीटर। ये है, तो ये परिधि कह रहा है वृत्त का है, तो मान लेते हैं यह एक वृत्त है जिसका केंद्र है ओ, और इसके अंदर में एक वर्ग का भुजा निकालना है, तो इसके अंदर में एक इस प्रकार से वर्ग बनेगा यहाँ पर, ठीक है। और इसका जो परिधि दिया हुआ है, यानी कि इस वृत्त का जो परिधि दिया हुआ कितना दिया हुआ है, वह दिया हुआ है 220 सेंटीमीटर परिधि दिया हुआ है। अब यहाँ पे देखते हैं कि वृत्त का जो परिधि क्या होता है, वो परिधि होता है टू पाई आर होता है, तो टू पाई आर का वैल्यू दिया दो सौ बीस। अब यहाँ पे दो सौ बीस बराबर हम लोग कर लेंगे टू इंटू बाईस बटा सात इंटू are. अब हम लोग यहाँ से इसको देखते हैं तो कितना निकलता है, तो ये हम लोग का आर निकल जाएगा यहाँ से बाईस से काटेंगे तो दस हो जाएगा, ये दो से पाँच बार तो ये पाँच सत्ते पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस सेंटीमीटर निकल गया हम लोगों का इसका आर यानी कि त्रिज्या निकल गया, ये हमारा त्रिज्या हो गया। अब यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि जो वर्ग की जो भुजा निकालना है, तो यहाँ पे वर्ग का जो भुजा होगा, वर्ग की भुजा होता है बराबर रूट टू इंटू आर होता है, ये हो जाएगा। तो अब आर के जगह पे हम लोग इसका वैल्यू को रख लेंगे, आर बराबर थर्टी फाइव, ये टोटल सेंटीमीटर में आएंगे। तो इसको हम लोग अगर सजा के लिखते हैं तो ये पैंतीस रूट टू सेंटीमीटर इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग साफ साफ जानना है कि यहाँ से यहाँ हम लोगों का जो निकल गया वो क्या निकल गया था, तो ये निकल गया था हम लोग को आर। ये हम लोगों का आर है क्योंकि ये वृत्त का केंद्र है और ये कोई भी बिंदु है परिधि पर का। तो ये इसको ए बी सी और डी अगर मान लेते हैं तो ये ओ सी हो गया हम लोगों का आर हो गया। तो अब हम लोगों का इधर से भी देखिए या तो फिर इधर से भी देखिए, इधर से वर्ग का जो चार भुजा होती है वो क्या होती है, बराबर होती है। तो यहाँ पे है रूट टू इंटू are करेंगे तो वर्ग की भुजा हमें निकल जाएगी। तो ऐसे क्वेश्चंस को इस प्रकार से बना लेना है। यहाँ पे वर्ग की भुजा जो है रूट टू इंटू are होता है, इसको आप लोगों को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक त्रिभुज का क्षेत्रफल ग्यारह सौ छिहत्तर सेंटीमीटर है तथा उसके आधार व संगत ऊंचाई का अनुपात तीन अनुपात चार है। त्रिभुज की ऊंचाई क्या है? बयालीस सेंटीमीटर, चौवन सेंटीमीटर, छप्पन सेंटीमीटर और बावन सेंटीमीटर, ये आपका ऑप्शन है। तो ये त्रिभुज की बात करें तो मान लेते हैं हम लोग इस प्रकार का त्रिभुज को बना लेते हैं और ये नाम दे दिया हम लोग ए बी सी डी। ये जो डी होगा ये यहाँ पर होगा क्योंकि ये ऊंचाई का बात कर रहे हैं तो डी है। अब जो आधार है यानी कि बी सी जो है वो उसका अनुपात दिया तीन, तो थ्री एक्स हम लोग कर सकते हैं और ऊंचाई जो है वो चार दिया तो चार एक्स भी हम लोग कर सकते हैं। अब यहाँ पर देख रहे हैं कि त्रिभुज का क्षेत्रफल कर रहा था, त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है एक बटा दो गुना आधार गुना ऊंचाई, ये होता है। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं एक बटा दो गुना आधार कितना है, तो आधार है हम लोगों का थ्री एक्स और ऊंचाई कितना है, तो ये ऊंचाई हम लोगों का फोर एक्स है। और ये इसका एरिया दिया हुआ है वन वन सेवन सिक्स, तो ये हम लोग को वन वन सेवन सिक्स रहेगा। इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं तो दो से इसको काट लेते हैं तो ये हम लोगों का टोटल हो जाता है सिक्स एक्स स्क्वायर। अब इसको हम लोग सिक्स इसको डिवाइड करते हैं तो ये हो जाता है हमारा वन नाइन्टी सिक्स बराबर एक्स स्क्वायर, ये है। अब यहाँ से एक्स का वैल्यू निकालते हैं तो under root one ninety six निकल जाएगा। अब एक्स बराबर कितना हो जाएगा, तो एक्स बराबर हो जाएगा हम लोगों का फोर्टीन सेंटीमीटर। ये है हम लोगों का, देखते हैं अब इसको। अब इसको हम लोगों को करना क्या है, तो ये त्रिभुज का जो ऊंचाई निकालना है, तो ऊंचाई क्या था हम लोगों का, तो ऊंचाई था हम लोगों का फोर एक्स, तो ये इसको हम लोग फोर एक्स के साथ में मल्टीप्लाई कर लेंगे। फोर एक्स जो है वो हम लोगों का ऊंचाई है, तो फोर एक्स मल्टीप्लाई करते हैं ये फोर, फोर इंटू फोर्टीन बराबर ये हाइट यानी कि ऊंचाई। तो अब हम लोग देख सकते हैं कि ऊंचाई बराबर जो है वह फिफ्टी सिक्स सेंटीमीटर हो जा रहा है, जो कि ऑप्शन नंबर आपका सी में है। तो ये इसका सॉल्यूशन है कि त्रिभुज का ऊंचाई क्या है, तो निकालना है तो फिफ्टी सिक्स हो जाएगा इसका ऊंचाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक साल पहले गौरव और सचिन की आयु का अनुपात छः अनुपात सात था, चार वर्ष बाद सात अनुपात आठ हो जाएगा। सचिन की वर्तमान आयु क्या होगी? आपका ऑप्शन दिया पैंतीस वर्ष, छत्तीस वर्ष, चालीस वर्ष और चौवालीस वर्ष, ये है ऑप्शन। तो यहाँ पे एक साल पहले का बात कर रहा है, तो चलिए इसको हम लोग सबसे पहले देखते हैं। एक वर्ष पहले जो था वो क्या था, तो वो था अपना गौरव का और सचिन का। ये अनुपात में दिया हुआ तो हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, सिक्स एक्स और सेवन एक्स कर सकते हैं। ये एक साल पहले का बात है। तो जब हम लोग वर्तमान में आते हैं तो हम लोगों को क्या करना है, तो यहाँ पे प्लस वन ईयर को ऐड करना है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। और इसके बाद है कि इसके बाद है कि चार साल के बाद सात अनुपात आठ हो जाएगा। अब वर्तमान पहुँचने के बाद फिर चार साल के बाद, चार साल बाद तो ये क्या हो जाएगा, तो ये भी हम लोगों का प्लस फोर ऐड हो जाएगा, क्योंकि वर्तमान से फिर चार साल करेंगे तब हम लोग ऐड हो जाएगा। तब जाके हम लोग का अनुपात कितना हो जाएगा, तो अनुपात हो जाएगा सात अनुपात आठ हो जाएगा, यानी कि एक्स और एक्स है ये हम लोग इसको इस प्रकार से ही अभी देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो गैप देख रहे हैं आप वो कितना का है, वो टोटल है पाँच वर्ष का गैप है, यानी पाँच साल का गैप है। तो यहाँ पर ये जो गैप है और इन दोनों का जो अनुपात है उसका भी गैप को आप देख सकते हैं कि अनुपात का जो गैप है वो कितना का है, तो अनुपात का जो गैप है वो एक का है, और यहाँ पे देख सकते हैं एक का गैप है। तो ये जो अंतर है एक का वो किसके बराबर हो जाएगा, तो ये जो है साल के बराबर हो जाएगा। कितना साल का गैप है, तो साल वाला जो गैप है उसका, तो ये पाँच के बराबर हो जाएगा, यानी कि एक बराबर हम लोगों का पाँच हो जाएगा। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो एक के बराबर पाँच, क्योंकि यहाँ पे डिफरेंस सेम है, डिफरेंस हम लोग का जो है वो सेम है दोनों जगह पे, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी डिफरेंस सेम है, तो एक बराबर पाँच हो जाएगा। अब उसके बाद जिसका भी कहा जाएगा आप उसका निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे किसका कह रहा था, सचिन का कह रहा है। तो सचिन का वर्तमान जाने के लिए क्या करना होगा, ये तो सचिन का जो एक साल पहले कितना था, ये था हम लोगों का सेवन एक्स। तो इसको सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे जा लेते हैं, तो कितना हो जाएगा सेवन एक्स बराबर सेवन इंटू फाइव यानी थर्टी फाइव हो जाएगा। ये वर्ष निकल गया हम लोगों का जब एक साल पहले सचिन का। लेकिन हम लोगों को वर्तमान की पूछा है, तो फिर वर्तमान जाने के लिए क्या किया था, तो वर्तमान जाने के लिए हम लोग प्लस एक किए थे, तो यहाँ पे हम लोगों को फिर प्लस वन ईयर कर लेना है। तो ये टोटल थर्टी सिक्स जो ईयर है वो हम लोगों का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि हम लोग सचिन का जो है वर्तमान आयु निकाल रहे हैं, जो कि हम लोग को यहाँ पे कहा गया है। तो ऑप्शन आप देख सकते हैं, ऑप्शन नंबर जो बी है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो यहाँ पे जितने भी प्रकार के इस प्रकार क्वेश्चन आएंगे, अगर डिफरेंस अगर समान होती है तो आप जो है ईयर को भी उसके साथ में समान कर सकते हैं, तब आपका आसानी से इस प्रकार से शॉर्ट में बन जाएगा। तो आप लोग इसी प्रकार से इसको सॉल्व कर लेंगे। दोस्तों हम लोग नेक्स्ट वीडियो में भी और हम लोग मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे जो कि इंपॉर्टेंट होते हैं और एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम लोग नेक्स्ट वीडियोज़ में भी ऐसे ही मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे और सॉल्व करेंगे।